Hello friends, welcome to channel Make Law Easy. तो फ्रेंड्स, अभी हम डिस्कस करेंगे section 124 of TPA, Transfer of property Act का सेक्शन 124। तो ये जो सेक्शन 124 है ये भी आपका किससे रिलेटेड है? आपका Gift से रिलेटेड प्रोविजन है, राइट। तो इससे पहले जो हम सेक्शन डिस्कस कर चुके हैं वो है सेक्शंस आपके सेक्शन 122, जो कि Gift की डेफिनेशंस के बारे में बात करता है। डेफिनेशंस नहीं, सिर्फ डेफिनेशन के बारे में बात करता है कि Gift एक्चुअली में होता क्या है, राइट। और साथ में एक्सेप्टेंस जो है वो आपका कब होनी चाहिए उसके बारे में भी इसी सेक्शन में आपको पता चलेगा। इसी तरीके से आपका सेक्शन 123 जो है ना वो आपका मोड्स ऑफ ट्रांसफ़र की बात करता है, मतलब किस तरीके से जो प्रॉपर्टी Gift की जानी है उसका ट्रांसफ़र होना चाहिए, जिसमें इमूवेबल प्रॉपर्टी और मूवेबल प्रॉपर्टी दोनों के लिए अलग-अलग मोड्स हैं। तो अब बात करते हैं हम सेक्शन 124 जो बात करता है gift of existing and future property, कि existing और future property में से किसका आपका Gift हो सकता है, या कह सकते हैं existing और future property से रिलेटेड जो भी Gift से, अ, Gift के रिगार्डिंग जो प्रोविजंस होंगे वो आपके सेक्शन 124 ऑफ TPA में आपको मिलेंगे। तो ये क्या बात करता है इसको देख लेते हैं। A gift comprising both existing and future property is void as to the latter. इसका मतलब क्या है कि जब Gift जो है, Gift जो है जिसमें आपका existing प्रॉपर्टी का भी Gift हो रहा है, future प्रॉपर्टी का भी Gift हो रहा है, सेम Gift डीड है, उसमें existing प्रॉपर्टी का भी हो रहा है, फ्यूचर का भी हो रहा है, future प्रॉपर्टी का भी हो रहा है, तो इसमें आपका जो future प्रॉपर्टी वाला लेटर मतलब बाद वाली जो प्रॉपर्टी, जो future प्रॉपर्टी है ना, इसके लिए जो Gift किया जाएगा वो आपका वॉइड होगा। क्या होगा? वॉइड मतलब वैलिड नहीं होगा। तो देख लीजिए इसको हम किस तरीके से आपके प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। सबसे पहले deals with the validity of gifts of future property, मतलब future प्रॉपर्टी जो है ना उसके गिफ्ट्स की वैलिडिटी के बारे में बात करता है ये। According to section 124 of TPA, a gift that includes both existing and future property is void as to the future property. तो ये कहता है कि सेक्शन 124 ऑफ TPA जो है वो ये बात कहता है कि अगर कोई Gift इंक्लूड करता है बोथ existing और future प्रॉपर्टी को, मतलब सेम Gift डीड है उसमें आपका existing, अ, जो प्रॉपर्टी है उसका भी Gift किया जा रहा है और कोई future प्रॉपर्टी मतलब जो फ्यूचर में लेनी है अभी है नहीं आपके पास में, उसका भी Gift कर रहा है कोई व्यक्ति डोनर, तो उस केस में आपका जो future प्रॉपर्टी है उससे रिलेटेड जो Gift किया जाएगा वो आपका वॉइड होगा। This means that donor can not gift any property that he does not own और possess at the time of making the gift. तो ये क्या कहता है, ये आपका ये बात कहता है कि जो डोनर है ना, वो किसी भी ऐसी property का Gift नहीं कर सकता है जो कि Gift करने के टाइम पे एग्जिस्ट नहीं करती है, या या हम कह सकते हैं कि जो Gift करने के टाइम पे उसकी खुद की property नहीं है, वो property उसके पास नहीं है, उसकी ओनरशिप उसके पास में नहीं है। Even if he expects to acquire it in future, even मतलब जब वो ये मानता है कि हाँ भाई फ्यूचर में वो उसे एक्वायर, उस property को एक्वायर कर लेगा, तब भी वो उस property का, future property का Gift नहीं कर सकता। इसको एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। If A gifts B a house that he owns and a car that he intends to buy next month, the gift of house is valid but the gift of the car is invalid. तो क्या कहता है कि मान लीजिए एक पर्सन है ए और एक है बी। ए आपका डोनर है, ठीक है ना, और ए कौन है आपकी का डोनी। तो ए जो है यहाँ पर ना इसके पास में एक घर है, घर तो इसके पास में अभी है, फाइन, घर इसके पास में है, और फ्यूचर में ये ये इसकी प्लानिंग है कि ये एक कार भी ले लेगा, ठीक है ना, एक कार ये ले लेगा फ्यूचर में, इसकी प्लानिंग है। तो यहाँ पर ये मान लीजिए इन दोनों का Gift करना चाहता है, किसको, बी को करना चाहता है। तो ये जो इसका घर है ना, ये जो Gift करेगा, जब ये ए Gift करेगा इस घर को बी को, तो ये तो आपका वैलिड हो जाएगा, क्या होएगा, वैलिड Gift माना जाएगा। पर अगर ये सेम, ये मतलब अगर चाहता है कि ये अपनी जो ये future property है, मतलब जिस जो अभी इसके पास में है नहीं, जो ये चाह रहा है कि अगले दो महीने में ये ख़रीद लेगा, उसे यकीन है कि ख़रीद लेगा, ये इसका जो Gift करना चाहता है ना, ये आपका वॉइड होगा। Fine. The purpose of section 124 of the TPA is to prevent uncertainty and speculation in the transfer of property by gift. तो ये कहता है कि इस जो TPA है, ये जो TPA का ये सेक्शन है ना 124, ये एक तरीके से किसी भी तरीके की जो अनसर्टेनिटी है ना उसको प्रिवेंट करता है। किस चीज़ में, जो मतलब बोलते नहीं है आपका जो Transfer of property हो रहा है एज अ Gift ना, उसमें किसी तरीके की अनसर्टेनिटी ना रहे, फाइन, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए ये। The donor must have a clear and present title and possession of the property that he wishes to gift. मतलब डोनर के पास में जो property Gift करना चाहता है ना, उसका एक क्लियर टाइटल होना चाहिए और उसके पास उस property का पोजेशन होना चाहिए, फाइन। और जो डो, डोनी है ना, must have a definite and ascertainable interest in the property. और जो भी, जो आपका बोलते नहीं है, जो डोनी को इंटरेस्ट मिलने वाला है उस property में Gift के ज़रिए, वो भी आपका कैसा होना चाहिए, प्रॉपरली मतलब असर्टेन्ड होना चाहिए, वो अनसर्टेन नहीं होना चाहिए। वो होना चाहिए कि भैया ये जो इंटरेस्ट है वो प्रॉपरली उसके पास में उसको ट्रांसफ़र हो जाएगा डोनी को। The section also ensures that the donor does not deprive himself or his heirs of his future property by making an irrevocable gift. तो ये साथ साथ में ये भी आपका सेक्शन इस बात को इंश्योर करता है कि जो डोनर है वो अपने जो लीगल हायर्स है ना उसके, उनको डिप्राइव ना करे अपनी future property से by making an irrevocable gift, मतलब जिसको रिवोक नहीं किया जा सकता है, मतलब एक बार Gift करने के बाद में वापस नहीं लिया जा सकता। फाइन। तो देखिए अगर हम इसको मान के चले तो ये जो सेक्शन है ना, ये एक तरीके से बात करता है एक असेंशियल कंडीशन, एक असेंशियल कंडीशन की, जो कि असेंशियल कंडीशन की बात करता है जो कि ज़रूरी होती है Gift कंस्टिट्यूट कंस्टिट्यूट करने के लिए। तो ये असेंशियल कंडीशन है कि जो property है ना वो आपका existing property का Gift किया जा सकता है, future property का नहीं। तो फ्रेंड्स ये टॉपिक सेक्शन 124 भी आपका कंप्लीट हो गया। ये आपको हेल्प करेगा आपकी स्टडीज़ में। और ये छोटे छोटे वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ ताकि सेक्शन जो मैं अगर दो सेक्शन मिक्स करूँगी ना तो हो सकता है इसमें कुछ कन्फ्यूजन हो जाए, तो इसलिए मैं छोटे छोटे वीडियो बना रही हूँ उसके, ताकि हर सेक्शन को इसको अच्छे से समझाया जा सके। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल।